हेलो स्टूडेंट्स, आज हम बात करने वाले हैं C A P M and gearing risk के बारे में। हम बात कर रहे हैं चैप्टर नंबर 18 के बारे में। पिछले वीडियो में मैंने हल्का सा एक जगह मिस्टेक कर दिया था, जहाँ पे मैंने चैप्टर 17 कह दिया था गलती से बोलते टाइम, लेकिन एक्चुअली चैप्टर 18 ही है और यहाँ भी ये चैप्टर नंबर 18 ही हम लोग पढ़ रहे हैं। ठीक है, थोड़ा सा मिस्टेक हुआ है पिछले वीडियो में, मैंने एक चैप्टर 17 हल्के से बोल दिया था, प्लीज़ इसको थोड़ा सा इग्नोर करिएगा। चैप्टर में 18 है वो। ठीक है, आइए अब आती है बात C A P M and gearing risk के बारे में। In chapter 17 we said that to evaluate a project with different risk profile a company will need to find a suitable beta factor. ध्यान दीजिएगा, हमने चैप्टर 17 में ये सब बातें देखी हुई थी साहब, हमको एक सूटेबल बीटा फैक्टर चाहिए होता। आपको याद होगा हमने एक फॉर्मूले के बारे में वहाँ बात की थी, सी ए पी एम के बारे में बात की थी, है ना। क्या फॉर्मूला था? R F plus beta R M minus R F for a new investment, and that, uh, and that these are the best estimated with reference to the existing companies. अब हमारी जो कंपनी है, हमारी कंपनी के लिए क्या कितना बीटा होना चाहिए। जैसे मान लीजिए मेरी कंपनी का नाम रिलायंस है, या मेरी कंपनी का नाम मान लेते हैं ए के लिमिटेड है। अगर मेरी कंपनी का नाम ए के लिमिटेड है और मेरी कंपनी भी ऑयल एंड रिफाइनरी में काम करती है, तो मैं क्या देखूंगा कि दूसरी कंपनियां जो ऑयल एंड रिफाइनरी में, जैसे कि भारत पेट्रोलियम है ना, O I C, oil India corporation, और रिलायंस भी तो है, तो मैं देखूंगा कि इन कंपनियों का बीटा फैक्टर कितना है। तो उन कंपनियों का जो बीटा फैक्टर होगा वही बीटा फैक्टर मैं अपनी कंपनी पे भी लगा दूंगा। तो इसका कहने मतलब ये, मेरे कहने मतलब यहाँ पे ये आया कि भाई हम लोगों को बीटा फैक्टर जब लेना है तो हम लोगों को एग्जिस्टिंग कंपनी जो उसी चीज़ में, उसी सेक्टर में है, उन्हीं की हेल्प से हम बीटा फैक्टर डिसाइड करेंगे। द रीजंस, uh, लिखे, क्या लिखी बात, uh, and that these are the best estimated with reference to the existing companies operating in the those business area, जो उसी बिजनेस एरिया में है वहीं से हम लेंगे। The reason this approach works is, ये तरीका क्यों बेटर है, those companies paying above average returns are assumed to have a correspondingly higher than the average systematic risk and their beta. अब साहब या and, and is extrapolated accordingly. तो साहब हम लोग ये देखेंगे जिस कंपनी, सोचिए अगर कोई कंपनी का साहब जो बीटा है वो ज़्यादा आ रहा है, इसका मतलब समझ जाइएगा भैया कि उस कंपनी के ऊपर क्या है, रिस्क ज़्यादा है, उस कंपनी का रिस्क ज़्यादा है। क्यों ज़्यादा है? क्योंकि भैया उसने हो सकता है जो नॉर्मल बिजनेस रिस्क है वो तो है ही है, प्लस उसके ऊपर अलग से कोई इसके ऊपर फाइनेंशियल रिस्क भी चल रहा है, दोनों मिला दोगे कुछ ज़्यादा ही अगर उसने लिया होगा तो रिस्क ज़्यादा आ जाएगा। The extrapolated beta is then considered and measures, considered a measure of risk of that business area साहब। तो जो बीटा आपके पास निकल के आएगा, या अगर आपको कोई नए सेक्टर में जाना, ध्यान दीजिएगा नए सेक्टर में जाना है, ध्यान दीजिएगा, मान लीजिए आप क्या कर रहे हैं, आप सॉफ्टवेयर बनाते हैं। और अगर आप रियल स्टेट में जाना चाहते हो, रियल स्टेट में भी आप काम करना चाहते हो, तो आप देखोगे ना रियल स्टेट का बीटा कितना है, आपका बीटा भी कितना है, फिर आप उसको अपने हिसाब से मर्ज करोगे। मैं ये जो बात कह रहा हूँ मर्ज करने वाली, ये चीज़ मैं आपको भी सिखाऊंगा कि जब आप उसको मर्ज करोगे और आपका जो कैपिटल रेशो है वो कितना है, आपका जो कैपिटल रेशो है मान के चलते हैं वो टू इस टू फाइव का है, मतलब दो आपका डेप्थ है, पाँच आपका इक्विटी है। और रियल स्टेट में जो लोग काम करते हैं उनका मान लेते हैं कि तीन उनका डेप्थ होता है और आ, मान लेते हैं इसको हम लोग दो एक होता है उनका एक, एक होता है उनका इक्विटी और तीन होता है उनका डेप्थ। अब देख रहे होंगे रेशो कितना अलग है और तब जाके उनका रिस्क कुछ अलग, बीटा उनका अलग आ रहा है। क्योंकि इसी चीज़ पर डिपेंड करता है बीटा कितना है, कितना डेप्थ और इक्विटी आपने प्रोपोर्शन मेंटेन किया, फाइनेंशियल रिस्क कितना है, है ना। तो अगर आप इसका, इसके, इस, इसका जो बीटा है, इसका जो बीटा है, अगर उसको आप अपने कैपिटल स्ट्रक्चर पर डालोगे तो आपका नया वाला बीटा क्या निकल के आएगा वो उसके हिसाब से हम क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। ये जो मैंने थोड़ी सी अभी बात की पिछले एक मिनट में, ये बातें आपको तब समझ में आएंगी जब मैं आपको क्वेश्चन करा दूंगा। चिंता मत करिए, अभी क्वेश्चन कराने वाला हूँ पाँच दस मिनट में, ठीक। However, the above, the above only considers the business risk when using betas in project appraisal. The impact of financial gearing um, must also be borne in mind. हमको साहब मैंने वही बात करी, हमको बिजनेस रिस्क के अलावा फाइनेंशियल गियरिंग कितना हमने डेप्थ और इक्विटी रखा है ये भी ध्यान में रखना चाहिए। अंडरस्टैंडिंग बीटास के बारे में यहाँ बात साहब की गई है। A firm must provide a return to compensate for the risk faced by the investor. Obvious सी बात साहब, कंपनी को क्या करना चाहिए, कंपनी को अपने इन्वेस्टर्स को जो लोग रिस्क बेयर कर रहे हैं उनको कुछ रिटर्न देना चाहिए। And even for well diversified investor the systematic risk will have two causes. अगर कोई बहुत बड़ा अच्छा, कोई जिसने हर जगह हर कंपनी में अलग अलग कंपनियों में इन्वेस्ट किया है, उसके ऊपर भी कुछ ना कुछ रिस्क तो रहता ही है। जो सिस्टमेटिक रिस्क क्या होता है आपको याद है? सिस्टमेटिक रिस्क वो रिस्क होता है जो सभी को असर डालती है। अनसिस्टमेटिक रिस्क वो रिस्क होता है साहब जो कुछ खास किसी सेक्टर वाली कंपनी पे होता है, जो किसी खास कंपनी पे होगा उसको अनसिस्टमेटिक कहेंगे। सिस्टमेटिक रिस्क वो होता है जिसको हम कंट्रोल नहीं कर सकते हैं सब, है ना। तो ये सब बातें आपने चैप्टर नंबर 17 में पढ़ी होगी। मैं उम्मीद करता हूँ कि आपने उसको याद भी कर लिया हो। एग्जाम में पूछता है भाई, प्लीज़ पढ़ लीजिएगा। Firms must provide a return to compensate for the risk faced by the investors. Company को ऐसा करना चाहिए कि भाई जो भी इन्वेस्टर रिस्क ले रहे हैं ना, हमें उन्हें रिटर्न में कुछ देना चाहिए, पैसे देने चाहिए, रिटर्न में अच्छा डिविडेंड देना चाहिए, इंटरेस्ट देना चाहिए। And even for well diversified investor this systematic risk will have two causes. इस रिस्क होता है, इसके दो कारण होते हैं। The risk resulting from its business activity, एक तो साहब जो कंपनी है उसके नॉर्मल बिजनेस एक्टिविटी की वजह से रिस्क होगा। सेकंड, एक साहब जो रिस्क होगा कंपनी के ऊपर रिस्क क्यों होगा, because of the level of gearing. तो दो रिस्क हो गए। एक नॉर्मल बिजनेस, जिस जिस प्रकार की बिजनेस एक्टिविटी, मान लीजिए वो रियल स्टेट में है, मान लीजिए कोल में है, मान लीजिए ऑयल में है, मान लीजिए सॉफ्टवेयर में है, मान लीजिए मेडिसिन में है, मान लीजिए बैंकिंग में है, तो एक जिस प्रकार की एक्टिविटी होगी वो रिस्क अब उसके इन्वेस्टर को फेस करनी पड़ेगी। साथ ही ये इसको नॉर्मल बिजनेस रिस्क कहते हैं, ये बिजनेस का रिस्क है भैया, जिस सेक्टर में आप इन्वेस्ट करोगे उसका रिस्क आपके ऊपर रहेगा। सेकंड रिस्क आपके ऊपर रहता है भाई कि कंपनी ने कितना लेवल ऑफ गियरिंग किया हुआ है, इसका भी साहब एक रिस्क रहता है साहब। Consider, consider therefore two firms, अगर हमारे पास दो फर्म्स हैं, ए और बी है, दो फर्म है, ध्यान दीजिएगा, मैं बिजनेस रिस्क के दो पल के लिए छोड़ दे रहा हूँ, तो बिजनेस रिस्क देखो सबके ऊपर रहता है, जो जिस प्रकार की इंडस्ट्री रहेगी उसके ऊपर उस प्रकार का बिजनेस रिस्क रहेगा और इन्वेस्टर को झेलना पड़ेगा। लेकिन एक जो रिस्क फाइनेंशियल रिस्क होता है ना साहब, ये हर हर कंपनी के ऊपर अलग-अलग हो सकता है कि भैया अगर एक कंपनी ने बहुत ज़्यादा डेप्थ लिया हुआ है तो उसे रिस्क ज़्यादा इन्वेस्टर को फेस करना पड़ेगा, वैसी ही कंपनी है जिसने डेप्थ नहीं लिया है तो भैया उसके इन्वेस्टर को रिस्क नहीं देखना पड़ेगा, ये सब चीज़ों फेस करना पड़ेगा। आइए समझते हैं। Consider two firms A and B, both are identical, दोनों सेम है, कोई डिफरेंस नहीं है in all respect including their business operation का जो ऑपरेशन है साहब सब कुछ सेम है, मान लेते हैं दोनों ही मेडिसिन में हैं, ऐसा हम एज्यूम कर ले रहे हैं साहब। A has higher gearing than B, A के, ए के पास ज़्यादा प्रपोर्शन ऑफ क्या है, ज़्यादा प्रपोर्शन ऑफ डेप्थ है। A would need to pay higher returns to shareholder, obvious सी बात है साहब, अगर ए के ऊपर रिस्क ज़्यादा है तो शेयर होल्डर्स क्या बोलेंगे, भैया हमें ज़्यादा रिटर्न दो। मैंने आपको याद है बात कही थी कि डिबेंचर होल्डर्स अगर आप डेप्थ का प्रपोर्शन बढ़ाओगे, इक्विटी वाले आपसे ज़्यादा रिटर्न मांगेंगे, क्योंकि उनके ऊपर लग रहा है कि आप जब प्रॉफिट कमाते हो, प्रॉफिट कमाने के बाद आप अच्छा खासा पैसा पहले आप डिबेंचर वालों को बांटोगे, तब जाके जो बचेगा वो बचा खुचा हमें दोगे डिविडेंड के रूप में। तो भैया हमें ऐसा नहीं झेलना है, हम रिस्क क्यों इतना फेस करें, पता लगा प्रॉफिट ही ना बचे, लास्ट में डुबा डुबा दो, इसलिए भैया हमको अच्छा खासा रिटर्न दोगे तभी हम आपकी कंपनी में टिकेंगे, नहीं तो आपके शेयर्स बेच बाच के हम चल देंगे साहब। फिर लिखिए बात, A would need to pay out higher return to shareholders to compensate for higher risk they face. तो साहब यहाँ पे शेयर होल्डर्स वो जो भी रिस्क ये कंपनी वाले बियर जो इन्वेस्टर फेस कर रहे हैं उसके लिए साहब वो हायर रिटर्न चाहते हैं। Any beta extrapolated from A's return will reflect the systematic risk. तो साहब यहाँ पे जो भी बेटा, बे, बीटा आ रहा है वो क्या है, वो साहब सिस्टमेटिक रिस्क दिखाता है, रिफ्लेक्ट करता है of both is business and financial position. तो जो भी यहाँ पे बीटा निकल के आता है ना एक कंपनी का, उस बीटा के अंदर क्या-क्या शामिल होता है ध्यान दीजिएगा। अगर कोई कंपनी है मेडिसिन वाली, उस कंपनी ने साहब सिस्टमेटिक नॉर्मल बिजनेस वाले रिस्क भी हैं और साथ ही साथ अगर उसके ऊपर फाइनेंशियल गियरिंग वाले रिस्क भी हैं, तो इसका जब आप इस मेडिसिन कंपनी का जब बीटा निकालोगे तो क्या होगा, एक, एक ऐसा बीटा निकलेगा जिसके अंदर फाइनेंशियल रिस्क वाला चीज़ और बिजनेस रिस्क वाला चीज़ दोनों इस बीटा के अंदर क्या रहेगा, शामिल रहेगा। इतनी सी बात यहाँ बताई गई है। ये क्वेश्चन में बहुत हेल्प नहीं करेगा, लेकिन हाँ you should be knowing everything, ये सब बातें आपको पता होनी चाहिए साहब, ठीक।
Therefore there are two types of beta. Beta दो प्रकार के होते हैं। अनगियर्ड कंपनी मतलब ऐसी कंपनी जिसके पास डेप्थ बिल्कुल भी ना हो, जिसके पास बिल्कुल भी कर्ज ना हो। ऑल इक्विटी फाइनेंस्ड कंपनी, इसके ऊपर इसको साहब इसका जो beta that is asset beta, और इसको क्या कहते हैं, इसके पास सिर्फ कौन सा रिस्क है, बिजनेस रिस्क है साहब। सेकंड कंपनी साहब गियर्ड कंपनी, मतलब इसके पास इसने, अम, डिबेंचर से पैसा लिया हुआ है, डेप्थ लोन लिया हुआ है, और इसका जो बीटा है यहाँ पे इक्विटी बीटा, इसके पास साहब बिजनेस रिस्क भी है और फाइनेंशियल रिस्क भी है साहब। Beta asset reflects purely the systematic risk. Beta asset क्या दिखाता है, वो सिर्फ ऐसे रिस्क दिखाता है जो सिर्फ कैसे हैं, सिस्टमैटिक हैं। ऊपर आपने देखा भी साहब, यहाँ बीटा जो एसेट वो क्या दिखा रहा है, सिर्फ बिजनेस रिस्क। मतलब अब हर कंपनी, जितनी भी संसार में कंपनी है, सबके ऊपर कोई ना कोई रिस्क है। जो वो जो रिस्क कैसा है, वो सिस्टमैटिक रिस्क है, because we can not control those risk. Systematic risk वो रिस्क होते हैं जिसको हम कंट्रोल नहीं कर सकते साहब, उसको हम, अ, बिजनेस रिस्क कहते हैं या सिस्टमेटिक रिस्क कहते हैं। जिसको हम कंट्रोल कर सकते हैं साहब, उसको हम लोग अनसिस्टमेटिक रिस्क कहते हैं। तो सिस्टमेटिक रिस्क का बीटा जो रिफ्लेक्ट करता है उसको बीटा एसेट कहते हैं of the business area. Beta equity reflect the systematic risk of the business area and the company's specific financial structure. Beta equity अगर कोई कंपनी कह रही है मेरा बीटा इक्विटी ये है, इसका मतलब समझ जाइए भैया कि आपको उस कंपनी का क्या, क्या क्या मिल गया, आपको उस कंपनी के साहब बिजनेस रिस्क के बारे में पता चल गया, और साथ ही साथ आपको साहब उसके बारे में फाइनेंशियल जो रिस्क है, मतलब फाइनेंशियल गियरिंग की वजह से जो रिस्क है वो भी आपको पता चल गया। That will be called as the beta equity. बहुत प्यारी चीज़ है भाई कि बीटा एसेट्स क्या समझ में आएगा कि भैया उनका सिस्टम बिजनेस का एरिया, सिर्फ बिजनेस का एरिया वाला रिस्क पता चला है, that is beta asset. Business equity मतलब पूरा उनका समझ में पैसा पूसे की वजह से और एरिया बिजनेस इंडस्ट्री की वजह से जो भी रिस्क है सब आपको निकल के वहाँ पे आ गया। अब यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, यहाँ कुछ एक फॉर्मूला है, बहुत सिंपल सिंपल फॉर्मूले, बिल्कुल फॉर्मूले को देखकर डरना नहीं है आपको, बहुत सिंपल सी बातें होने वाली, बहुत ईजी, बहुत ज़्यादा ईजी है, ठीक है। देखिएगा, using beta in project appraisal. अब कैसे जब हमको कहीं इन्वेस्टमेंट करना है किसी प्रोजेक्ट में, इवैल्यूएशन प्रोजेक्ट मतलब इवैल्यूएशन, अप्रेजल मतलब इवैल्यूएशन, तो अगर हमको कहीं इवैल्यूएशन करना है तो हम साहब किसी प्रोजेक्ट का इवैल्यूएशन अगर हमें करना है तो हम साहब उसके बीटा की हेल्प से करेंगे। बीटा हम निकाल करके हम उसका कैलकुलेशन करेंगे साहब। It is critical, it is critical in examination question to identify which type of beta you have been given, है ना। ये एग्जाम में हमको आइडेंटिफाई करना होगा कि आपको कौन सा बीटा दिया हुआ है and what risk it reflects, और कितना रिस्क ये दिखाता है। The steps to calculating the right beta and how to use it in the project appraisal are, यहाँ कुछ स्टेप्स दिए गए हैं, उन स्टेप्स को समझ लीजिएगा। मैं यहाँ पे नॉर्मली मुद्दे पे डायरेक्टली आता हूँ।
सबसे पहले साहब, पहले मैं पढ़ा देता हूँ, ठीक है, मेरे को वैसे देख लीजिए। ये जो पैराग्राफ है ना, प्लीज़ इस पैराग्राफ को कम से कम दस बार पढ़ना इस लाइन को। इस लाइन को जब आप दस बार पढ़ोगे ना तब आपको समझ में सब कुछ आ जाएगा जो मैं बोल रहा हूँ। नहीं समझ में आए तो ठीक है, पढ़ प्लीज़ दस बार कम से कम पढ़ना। एक और पैराग्राफ मैं बताऊंगा जहाँ पे आपको जिसको उसको आपको दस बार पढ़ना। एक आप ना इस पैराग्राफ को भी साहब कम से कम दस बार पढ़ लीजिएगा, री गियर वाला। ये दो पैराग्राफ जब आप पढ़ लोगे ना तो आप जब भी क्वेश्चन को सॉल्व करोगे ना तो पूरी चीज़ आपके दिमाग में क्लियर क्लियर चल चलेगी, ठीक है। अब ये आइए मैं पढ़ाना स्टार्ट करता हूँ। Using beta in project appraisal, it is critical in examination question. ये बहुत ही क्रिटिकल बात है, मतलब कठिन या कह सकते हैं महत्वपूर्ण, important. Critical in examination question to identify which type of beta you have been given. आपको पता करना होगा कौन से प्रकार का बीटा दिया है, what risk और कौन सा प्रकार का रिस्क वो आपको बता रहा है। स्टेप्स क्या क्या हैं यहाँ देख लेते हैं, आप कैसे यहाँ पे प्रोजेक्ट अप्रेजल करेंगे। Find an appropriate asset beta. यहाँ पे सबसे पहले क्या करेंगे आप, सबसे पहले एक एसेट बीटा आप निकालेंगे। मैं दिखाता हूँ कैसे आप बीटा इक्विटी से एसेट बीटा निकालेंगे। ये देखिए, ये है एसेट बीटा। ये एसेट बीटा आपने कैसे निकाला साहब? ये आपने एसेट बीटा साहब, बीटा इक्विटी जो आपको क्वेश्चन में दिया हुआ रहेगा उसकी हेल्प से आप ये एसेट बीटा निकालेंगे। ये जो पार्ट है ना, प्लीज़ इस पार्ट को आपको इग्नोर करना है क्योंकि आपके सिलेबस में जो बीटा डेप्थ है, ध्यान दीजिए क्या लिखा है, however with the FM exam beta depth will always be assumed to be zero. तो आपके एग्जाम में जो क्वेश्चंस आएंगे वहाँ पे हमेशा क्या माना जाएगा, इसको ज़ीरो माना जाएगा। और जैसे आप ज़ीरो से इस पूरे को मल्टीप्लाई करेंगे क्या बन जाएगा, ये ज़ीरो बन जाएगा साहब। तो आपका ये पार्ट कट गया। तो आपको जो फॉर्मूला पढ़ना है वो सिर्फ फॉर्मूला इतना सा ही पढ़ना है साहब, फॉर्मूला आपको सिर्फ इतना सा पढ़ना है, ठीक, बात समझ में आई। आइए पढ़ते हैं। Find an appropriate asset beta and appropriate asset beta will reflect the correct systematic risk. तो साहब यहाँ पे जो अप्रोप्रिएट एसेट बीटा दिखेगा साहब वो क्या दिखाता है, वो दिखाता है कि आपका करेक्ट सिस्टमेटिक रिस्क कितना है, वो ये आपका बीटा एसेट बताता है of the business area that project relates to. जो एसेट बीटा क्या दिखा रहा है कि आपका सिस्टमेटिक रिस्क कितना है वो आपको बताएगा। It will normally be a proxy beta from a business that already operates in this business area. अब ध्यान दीजिएगा ये जो बीटा है ये एक प्रॉक्सी बीटा, ये जो वर्ड यहाँ यूज़ किया गया प्रॉक्सी बीटा, मैं लॉजिक बताता हूँ क्या यहाँ पे लॉजिक है। अभी हम ये जो बीटा है साहब इसके अंदर हम अभी है क्या, ये जो बीटा हमने एसेट निकाला है, हम ये इस बीटा क्या करेंगे, इस बीटा एसेट को हम रीगियर करेंगे। क्या करेंगे साहब, हम इस एसेट, बीटा एसेट को, हम इस एसेट बीटा को साहब रीगियर करेंगे और रीगियर करने के बाद आपको एक रियल वाला बीटा एसेट निकल के आएगा। मैं दिखाता हूँ कैसे सब कुछ आएगा, आपको समझाएं, पूरी बातें मैं समझाऊंगा, ठीक है। तो क्या लिखी बातें समझते हैं साहब ज़रा ध्यान से।
लिखिए बात है, this may be given to you in the exam. आपको साहब एक बीटा, आपको इक्विटी बीटा गिवन रहेगा। If not you will need to calculate by de gearing a given proxy equity beta. बस इतना याद रखिए कि आपको साहब एक इक्विटी बीटा जो जिस प्रोजेक्ट में है, ध्यान दीजिए लॉजिक क्या रहेगा। आपकी एक कंपनी है, आप किसी दूसरे प्रोजेक्ट में इन्वेस्ट करने जा रहे हो, ध्यान सुनना, इस, इस, इस यही लॉजिक से काम करना है आपको। तो आपको जब इस कंपनी का जो इक्विटी बीटा गिवन रहेगा ना, इस कंपनी का, इस कंपनी के इक्विटी बीटा को, इस बीटा के, इस, इस, इस कंपनी के इक्विटी बीटा की हेल्प से साहब आपको क्या निकालना है, आपको बीटा एसेट निकालना है। मैं फिर रिपीट करता हूँ, आप एक, एक कंपनी है, आप दूसरी कंपनी में इन्वेस्ट करने जा रहे हैं, इस कंपनी का जो इक्विटी बीटा होगा, इस कंपनी के इक्विटी बीटा क्या करेंगे आप, डी गियर करेंगे। क्या करेंगे साहब, डी गियर करेंगे। डी गियर करने से क्या मिल जाएगा आपको साहब, आपको एक बीटा एसेट मिल जाएगा। क्या मिल जाएगा आपको, एक बीटा एसेट मिल जाएगा। इतनी सी बात आप याद रखिएगा, मैं अभी आगे की बात जब क्वेश्चन दिखाऊंगा तब बता दूंगा, ठीक। अब देखिएगा, बहुत ईजी है, पता है मैं पढ़ा रहा हूँ जानबूझ के, वैसे मैं डायरेक्टली मैं क्वेश्चन में जाने वाला था, लेकिन चलो मैं पूरा पढ़ा देता हूँ क्या लिखी है बातें, ताकि आप लोग देख के डरे ना। This may be given to you in the question. If not, you will need to calculate a de-gearing. You, you, you will need to calculate it by de-gearing a given equity beta. आपको इक्विटी बीटा क्या करना पड़ेगा, de-gearing करना पड़ेगा। You can do this using the asset beta formula given to you in the exam. ये फॉर्मूला एग्जाम में गिवन रहेगा। फॉर्मूला विश्वास मानिए, आप फॉर्मूला ये पूरा बड़ा वाला दिया रहेगा, आपको इसको इस्तेमाल सिर्फ इतना सही करना है, ठीक। तो ये आपका फॉर्मूला बन गया साहब, इतनी सी बात यहाँ कही गई है। इसके बाद वी ई क्या है, मार्केट वैल्यू ऑफ इक्विटी है। वी डी क्या है, मार्केट वैल्यू ऑफ डेप्ट, मार्केट वैल्यू ध्यान देना। टी क्या है, कॉर्पोरेट टैक्स रेट है। When using the formula to de-gear, जो भी आप इक्विटी बीटा आपको दिया रहेगा साहब, क्या करेंगे आप उसको डी गियर करेंगे। V E and V D should relate to the companies और industry from which the equity beta has been taken साहब। अब यहाँ बात ये कही जा रही है वी ई और वी डी किसका रहेगा, वी ई और ई डी जो रहेगा साहब ये आपकी ओरिजिनल कंपनी का रहेगा। ध्यान देना मैं क्या कहना चाह रहा हूँ, ये आप किस कंपनी का रहेगा, ये आपका साहब ओरिजिनल कंपनी का रहेगा साहब। बात समझ में आ रही साहब? सॉरी, एक ओरिजिनल कंपनी का, एक मिनट आप, सॉरी ओरिजिनल कंपनी का ये आपका रहेगा इस कंपनी का, मैंने थोड़ा सा एक मिस्टेक किया मैंने इसका। तो साहब आपका जो वी ई और जो ई डी रहेगा साहब किस कंपनी का रहेगा, वो आपका जिस कंपनी में आप इन्वेस्ट करने जा रहे हैं, जिस कंपनी का जो प्रोडक्ट आप स्टार्ट करने जा रहे हैं साहब, उस कंपनी का रहेगा। बहुत लॉजिकल, मैं थोड़ा सा स्टेप बाय स्टेप चल रहा हूँ इसलिए कंफ्यूजन हो रही है, मैं जब डायरेक्टली क्वेश्चन करूँ बड़ा मज़ा आएगा, ठीक है। तो क्या लिखी है बातें, इसको पढ़ना थोड़ा मुश्किल है। V and V D should relate to the company industry from which the equity beta है, ठीक है। ये स्टेप्स इन्होंने बड़े धीरे धीरे इंग्लिश में लिखा हुआ। Nota bene, if more than one proxy asset, uh, beta is available then calculate a simple average of these. अगर आपको साहब एक से ज़्यादा बीटा वहाँ दिख जाए ना उस, आ, प्रोजेक्ट के, अब क्या करेंगे, उसका एवरेज ले लेंगे बिफोर रीगियरिंग इन स्टेप टू। तो ये स्टेप्स दिए हैं, मैं पढ़ा दे रहा हूँ, ठीक है। Adjust the asset beta to reflect the gearing level. आप इस एसेट बीटा को एडजस्ट करेंगे, अब रीगियर करेंगे। जो भी आपने बीटा निकाला है, क्या निकाला है आपने, एसेट बीटा निकाला है, इस एसेट बीटा क्या करेंगे आप, रीगियर करेंगे। क्या करेंगे, रीगियर करेंगे। उससे क्या मिलेगा, ध्यान दीजिएगा, आपने बीटा इक्विटी से क्या निकाला, बीटा एसेट निकाला। अब इस बीटा एसेट को क्या करेंगे आप, इस बीटा एसेट, पहले आपने बीटा इक्विटी को क्या किया, ध्यान दीजिएगा, स्टेप अब लिख लीजिए ऐसे। बीटा इक्विटी को क्या किया आपने साहब, डी गियर किया। क्या किया, डी गियर किया। डी गियर करने के बाद क्या मिला, बीटा एसेट मिला। अब बीटा एसेट जो मिला इसको क्या करेंगे आप, आप इसको री गियर करेंगे। क्या करेंगे आप, इसको री गियर करेंगे तो क्या मिल जाएगा साहब आपको, आपको मिल जाएगा बीटा इक्विटी जो आपको चाहिए। क्या लिखा देखिएगा, मैं पहले फिर से बीटा इक्विटी क्या करेंगे, डी गियर करेंगे, फिर बीटा एसेट क्या करेंगे, री गियर करेंगे, फिर क्या मिल जाएगा, बीटा इक्विटी मिल जाएगा। Re gear the asset beta, re gear क्या किया आपने, एसेट बीटा को किया to convert it to an equity beta based on the gearing level of the company undertaking the project. ये मैं थोड़ा ये मैं मिस कर गया था कि जो कंपनी अब, अब क्या करेंगे आप, अब यहाँ पे सब जो कंपनी प्रोजेक्ट ले रही है ना, अब यहाँ पे जो कंपनी प्रोजेक्ट ले रही है साहब उसका आप वीई और क्या लेंगे, वीडी लेंगे साहब। इतनी सी बात यहाँ पे कही गई है। चलिए अब हमने बहुत थ्योरी थ्योरी पढ़ लिया, उसके बाद क्या करेंगे, उसके बाद आप ये फॉर्मूला लगाएं, रिक्वायर रिटर्न कितना होना चाहिए, R F is K E is equal to R F plus beta R M minus R F. R F क्या रिस्क फ्री है, आर एम ये है। ध्यान दीजिए क्वेश्चन में एक आपको एग्जाम के जब सॉल्व करेंगे ना, एक रिस्क प्रीमियम लिखा हुआ है। रिस्क प्रीमियम क्या होता है, इसी को रिस्क प्रीमियम कहा जाता है। रिस्क प्रीमियम क्यों कहते हैं ये भी लॉजिक जान लीजिए। इसको रिस्क प्रीमियम इसलिए कहते हैं क्योंकि साहब जब आप रिस्क लेते हैं, मतलब रिस्क लेने पे आपको रिटर्न कितना इतना मिलेगा, रिस्क नहीं लेने पे इतना मिला, तो रिस्क लेने पे कितना रिटर्न मिला, that is in दोनों का डिफरेंस। ठीक, वही बात यहाँ पे कही गई। आइए इस क्वेश्चन को देखें। बीटा कंपनी, ये ये जो क्वेश्चन है ना, यही सेम क्वेश्चन आप लोग अगर जब एडवांस FM पढ़ेंगे ना तो वहाँ पे आपको मिलेगा साहब। वहाँ पे आपको चैप्टर नंबर सेवन जब आप जाओगे पढ़ने तो वहाँ पे आपको ये ए एफ एम में यही सेम क्वेश्चन उन्होंने दिया हुआ है। तो <laughs> देख लीजिए कि ए एफ एम और FM का सिलेबस बिल्कुल सेम है। ठीक है, मैंने पढ़ाया था तो ये हाल में, तो ए एफ एम में मैं देख रहा था कि ये चैप्टर सेवन में सेम यही क्वेश्चन दिया हुआ है। आइए देखते हैं बी कंपनी क्या है। बी कंपनी एक हॉट एयर बलून मैन्युफैक्चरर है। वो क्या करती है, वो जो होते हैं ना गुब्बारे जो हवा में उड़ते हैं ऐसे वाले होते हैं ना, नीचे बैठे रहते हैं लोग, उस वो उस उसको बनाने वाली कंपनी है। ठीक है, आइए फिर लिखी है बातें। डेप्थ रेशो कितना दिया है यहाँ पे, फाइव इज टू टू दिया हुआ है। The corporate डेप्थ which is assume to be risk free has a gross redemption yield of eleven percent. यहाँ पे यील्ड कितना दिया था, इलेवन परसेंट दिया है। ये क्या है हिसाब आपका, ये आपका आर एफ दिया हुआ है। ठीक है, फिर the beta value of the company, company's equity is one is to one, ये साहब कंपनी का दिया हुआ है। The average return on the stock market is sixteen percent, तो साहब ये आपका आर एम दिया हुआ है। ठीक है सर, इसके बाद साहब द कॉर्पोरेशन टैक्स रेट, ये आपका टैक्स रेट दिया हुआ है। कंपनी इज कंसिडरिंग, अब ध्यान दीजिए, मैंने आपको याद है ऊपर एक डायग्राम बनाया था ऐसा वाला, ये एक ओरिजिनल कंपनी रहेगी, वो क्या करेगी, वो इन्वेस्ट करने जाएगी। तो ये ओरिजिनल कंपनी के बारे में बात हो गई यहाँ ऊपर वाली। अब हम इसके बारे में बात करें जिसमें हम इन्वेस्ट करने जा रहे हैं, मतलब जैसा प्रोजेक्ट करने जा रहे हैं। A company is considering a water bed manufacturing project. S company is a water bed manufacturing company. It has an equity beta. इसका इक्विटी बीटा कितना है साहब? इसका इक्विटी बीटा जो है 1.59 है and And an equity डेप्थ ratio कितना दिया, टू इज टू वन दिया हुआ है। B company maintains its existing capital structure, B company अपना सेम कैपिटल स्ट्रक्चर मेंटेन कर रही है after the implementation of the new project. और ध्यान दीजिए कंपनी जो है, बी कंपनी जो है वो अपना पुराना वाला कैपिटल स्ट्रक्चर ही मेंटेन करेगी जब वो इस नई वाली कंपनी में इन्वेस्ट ऐसा प्रोजेक्ट करेगी तब भी। बस यही एक इंपॉर्टेंट बात आपको याद रखनी है। आइए देखते हैं what would be the suitable risk adjusted cost of equity to apply to the project. सबसे पहले क्या करेंगे साहब, मैं स्टेप वाइज यहाँ पे कर रहा हूँ आपके सामने, ईजी तरीके से कर रहा हूँ, आपको सब कुछ समझ में चीज़ें आ जाएंगी साहब। ठीक, सबसे पहले क्या करेंगे साहब, आप फाइंड करेंगे, फाइंड एसेट बीटा, है ना, यही तो निकालना है। किसकी हेल्प से हम स्टार्ट करते, ध्यान दीजिए जब भी आपको ऐसे क्वेश्चन मिलेंगे आपको स्टार्ट कहाँ से करना है, आपको स्टार्ट यहाँ से करना है। जिस प्रोजेक्ट में आप करने जा रहे थे ना, इसका आप इक्विटी बीटा उठाएंगे। अगर दो तीन इक्विटी बीटा इसका दिए तो इसका एवरेज ले लेना, ठीक है। अगर इक्विटी बीटा उठाएंगे इसका, इसको कन्वर्ट करेंगे किसमें, बीटा एसेट में। रेशोज कौन से लेंगे, इसी के रेशो ले लेंगे ना, ऑब्वियसली बात है, इसी के ले लो। तो मैंने वही हल्का सा ऊपर मिस्टेक किया था, तो इसका ले लेंगे। आइए सॉल्व करता हूँ सर, बहुत ईजी, बहुत ईजी। देखिए कैसे कैसे, beta asset is equal to beta equity into value of equity upon value of equity plus value of डेप्थ वन माइनस टी। ठीक, तो बीटा इक्विटी कितना है साहब यहाँ पे 1.59 है साहब, 1.59 into value of equity कितना है, वैल्यू ऑफ इक्विटी देखो, ये देखो रेशियो कितना दिया है two is to one, equity का टू है और डेप्थ का वन है, तो two upon two plus one, tax का रेट कितना है थर्टी परसेंट है, तो वन माइनस थर्टी परसेंट, तो पॉइंट थ्री जीरो लिख सकता हूँ मैं इसको, ठीक है, मैंने वन पॉइंट थ्री जीरो लिख दिया, तो कितना हो जाएगा one point five nine into two upon one minus thirty point seven, point seven into one, point seven, point seven plus two, that is two point seven, तो कितना हो जाएगा साहब ये, ये आपका आ गया one point one eight. I hope आपको बात समझ में आई होगी। तो आपका जो बीटा एसेट आया साहब कितना आ गया, आपका जो बीटा एसेट आया वो आपका वन पॉइंट वन एट आ गया। अब हम क्या करेंगे, अब हम साहब इस बीटा एसेट क्या करेंगे, रीगियर करेंगे। क्या करेंगे, रीगियर करेंगे। आइए मैं रीगियर कर देता हूँ। फिर वही formula, beta asset will be equal to beta equity into value of equity upon value of डेप्थ one minus, sorry, value of equity plus value of डेप्थ वन माइनस टी। तो बीटा एसेट हमें पता है, बीटा एसेट कितना है one point one eight, one point one eight is equal to, हमको क्या निकालना है, बीटा इक्विटी निकालना है नया वाला, ठीक। हमको इसका मतलब पता है, इसका यूज़ है ही नहीं, ये वन पॉइंट वन जो दिया था ना इसका कोई यूज़ नहीं है, ठीक है, छोड़ दीजिएगा इसको, ठीक है। तो मैंने यहाँ हल्का सा गंदा कर दिया, आपको नोट करना होगा तो नोट कर लीजिएगा। चलिए आइए, तो 1.18 is equal to beta equity into value of डेप्थ कितना है यहाँ पे देखिए, इक्विटी कितना 5 और 2, तो साहब यहाँ ले लेंगे 5, यहाँ ले लेंगे 5 प्लस 2 1 माइनस टैक्स कितना है साहब 30% का है तो 0.30। ठीक, इसके बाद साहब कहाँ लिखूँ, चलिए यहीं लिखता हूँ मैं, यहाँ लिखूँ बगल में, ठीक, मैं इसके बगल में लिखता हूँ। तो इसके बाद 1.18 यहीं रहने दीजिए साहब, 1.18 इज इक्वल टू क्या हो जाएगा बीटा इक्विटी इंटू डेप्थ कितना है 5.7 इंटू 2 कितना हो जाएगा साहब, टू सेवन या fourteen, one point four plus five that is plus that is seven point four, five into six point four है ना, five plus one point four that is six point four. तो अब बीटा एटी को मैं यही छोड़ रहा हूँ, ठीक, सिक्स पॉइंट फोर को ऊपर ले जाऊँगा मैं, one point one eight into six point four upon five is equal to beta equity. तो बीटा इक्विटी कितना आया साहब आपका, बीटा इक्विटी आ गया 1.51। अब हम इस बीटा इक्विटी का इस्तेमाल करेंगे अपने फॉर्मूले में, K E is equal to R F plus beta R M minus R F साहब। तो आर एफ कितना है यहाँ पे, आर एफ हमने ऊपर लिखवाया था आपको, आर एफ आपका 11 था साहब, तो ये हो गया 11 प्लस बीटा कितना आया 1.51, आर एम कितना है साहब आपका यहाँ पे, आर एम है आपका यहाँ पे 16 माइनस 11, इसको सॉल्व कर डालिए तो 11 plus 16 minus 11 that is 5, 5 into one point five one that is seven point five five. तो ये भी परसेंटेज में है, ये भी परसेंटेज में है, तो 11 plus seven point five that is eighteen point five five साहब, यही आपका आंसर है। आई होप आपको मज़ा आया होगा, सिंपल लगा होगा, सीखने में आसान लगा होगा। आइए ज़रा मैं एक आपको क्वेश्चन और करा देता हूँ। ये देखिए ज़रा इस क्वेश्चन को देखिए, यहाँ भी वही कहानी है। Hubbard and all equity food manufacturing firm is about to embark upon a major diversification. ये डाइवर्सिफाई करना चाह रहे हैं अपने आप को in the customer electronic industry. आप कहाँ जा रहे हैं? ये फूड बनाते थे भाई साहब, अब कहाँ जा रहे हैं? इलेक्ट्रॉनिक वाले काम में जा रहे हैं। इट्स करंट इक्विटी बीटा कितना दिया साहब, हमको क्या इससे मतलब है? बिल्कुल भी मतलब नहीं है। While the average equity beta of electronic, हमको इससे मतलब हम क्वेश्चन को यहीं से स्टार्ट करेंगे कि नहीं। Gearing the electronic industry average कितना, 30% डेप्थ है साहब एंड 70% इक्विटी है। ध्यान दीजिएगा, ये हमको पहले ही मिल गया कि साहब इलेक्ट्रॉनिक इंडस्ट्री का क्या है, थ्री रेस टू मतलब इक्विटी सेवन है ना, तो हम लोग इसको सेवन इस टू थ्री लिख दें, सेवन इस टू थ्री हो गया, काम खत्म हो गया। आइए साहब सॉल्व करते हैं बातों को, देखिएगा मज़ा आ जाएगा।
तो स्टार्ट करें। सबसे पहले क्या करते हैं हम लोग, हम लोग सबसे पहले beta asset is equal to beta equity into value of equity upon value of equity plus value of डेप्ट वन माइनस टी करते हैं, ठीक है। बीटा इक्विटी यहाँ पे कितना दिया हुआ है, वन पॉइंट, हमको जिस इंडस्ट्री का होता है, मैंने आपको याद है डायग्राम याद है, ऐसा कुछ बताया था, हमको इसका लेना है सब कुछ, तो इसका इक्विटी और डेप्ट सब कुछ इसी का लेना है। तो बीटा ऑफ इक्विटी कितना है साहब यहाँ पे वन पॉइंट सिक्स है, इंटू वैल्यू ऑफ इक्विटी कितनी है सेवन, तो सेवन लिख दीजिए upon seven plus three into one minus T कितना, थर्टी परसेंट टैक्स है यहाँ भी, थर्टी, तो वन, इसको हम पॉइंट सेवन लिख सकते हैं, वन माइनस, चलिए मैं अभी पॉइंट वही लिख रहा हूँ, सेम ही लिख रहा हूँ, point three zero, one minus three minus point three zero, तो ये क्या हो जाएगा one point six into seven upon seven plus three into point seven, seven है twenty one, two point one, two point one plus seven that is two point one plus seven that is nine point one. इसको ज़रा सॉल्व करें एक बार, हम लोग सॉल्व करके लिख लेते हैं, seven divided by nine point one, seven divided by nine point one into hundred करते हैं, कितना आ जाएगा सेवेंटी सिक्स पॉइंट, ज़्यादा नहीं कुछ आ रहा है। डेप्थ और इक्विटी का रेशियो क्या दिया है, सेवन इज टू थ्री दिया हुआ है, seven divided by nine point one, अच्छा इंटू है, सॉरी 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 भाई मैं ठीक है। तो जो भी आया था साहब मैंने हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर दी, ठीक है, seven divided by nine point one दो बार मल्टीप्लाई कर रहे हैं, तो फिर से करूँ, आइए फिर से करते हैं साहब एक बार, सेवन डिवाइडेड बाई क्या लिखा है, seven divided by nine point one equal to into one point six. अब जो आएगा उसको साहब हम आ, ये कितना आया वन पॉइंट टू थ्री, इसको यहाँ पर हंड्रेड से मल्टीप्लाई नहीं करना, ठीक है। तो ये कितना हंड्रेड का ही परसेंटेज है ही नहीं, मैं जबरदस्ती मैंने मल्टीप्लाई किया, ठीक है। ये कितना आ गया वन पॉइंट टू थ्री, कितना आ गया बीटा एसेट कितना आ गया, ये आ गया। अब बीटा एसेट क्या करेगा, बीटा एसेट के साथ आप डी गियर करोगे, ठीक। अच्छा पूछ क्या रहा है ये भी देख लीजिए। अच्छा यहाँ पे पता है एक इंपॉर्टेंट बात क्या है, what would be the suitable risk adjusted cost of equity for the new investment if Hubbard were to be finance in each of the following ways. अगर सेकंड सिचुएशन ये है कि अगर जो हमारी ओरिजिनल कंपनी है साहब वो जो अपना फंड रखना चाहती है वो इस तरीके से मेंटेन करेगी तो, तो अब ये पहले सिचुएशन पता है क्या हो रहा है, पहले सिचुएशन में ये बात बन जा रही है कि जो इलेक्ट्रॉनिक वाले का फाइनेंस है वही इनका भी हो रहा है, ओरिजिनल वाले का भी, मतलब इसका, इसका फाइनेंस ये होने वाला है। तो अब आप देख रहे हो कि अगर मैं इसको रिवर्स जाऊँगा तो क्या मिलेगा मुझे, वापस वन पॉइंट सिक्स मिलेगा। चेक करके देखो, ये देखिए, तो बीटा एसेट मैंने वन पॉइंट टू थ्री लिखा is equal to beta equity निकालूंगा मैं, है ना। मैं क्या करूँ बीटा, इसको क्या करूँगा मैं, इसको रीगियर करूँगा, क्या करूँगा इसको मैं रीगियर करूँगा। अभी मैंने क्या किया, अभी मैंने बीटा इक्विटी को क्या किया, मैंने यहाँ बीटा इक्विटी को डी गियर किया है। अब मैं क्या करूँगा, बीटा एसेट को रीगियर करूँगा। तो जब beta equity into ये कितना लिखूंगा फिर से थर्टी सेवन इक्विटी सेम लिखूंगा, देखो seven upon seven plus three one minus point three zero, तो क्या मिलेगा, घुमा फिरा के वही तो मिलेगा। देखो सेम लिख रहा हूँ मैं, तो क्या मिल जाएगा यहाँ पे, बीटा इक्विटी कितना मिलेगा आपको, वन पॉइंट सिक्स मिल जाएगा साहब। तो बीटा इक्विटी की हेल्प से हम इसको सॉल्व कर सकते हैं आर एफ प्लस बीटा वाले फॉर्मूले से कि ई कितना निकलेगा यहाँ पे, मैं सॉल्व कर देता हूँ साहब। मैं ए पार्ट सॉल्व कर रहा हूँ अभी, मैं फर्स्ट पार्ट सॉल्व कर रहा हूँ, ठीक। तो जब मैं फर्स्ट पार्ट सॉल्व कर रहा हूँ, K E equal to what, R F कितना है साहब यहाँ पे, यहाँ पे क्वेश्चन में आर एफ दिया हुआ है, आर एफ टेन परसेंट है साहब और टेन और पच्चीस दिया, ठीक है। के ई आपका साहब यहाँ पे टेन परसेंट दिया, ये है परसेंटेज, ठीक है, प्लस बीटा कितना है साहब, बीटा हमने वन पॉइंट सिक्स निकाला यहाँ पे, one point six, R M minus R F पच्चीस माइनस दस, ठीक। तो ये कितना हो जाएगा ten percent plus one point two, पच्चीस में से दस गया पंद्रह, पंद्रह इंटू पॉइंट सोलह करेंगे, पंद्रह इंटू पॉइंट सोलह, पंद्रह इंटू पॉइंट सोलह, यही है ना, सॉरी वन पॉइंट सिक्स है, वन पॉइंट सिक्स कितना आ जाएगा ये ट्वेंटी फोर, ये हो गया ट्वेंटी फोर। कुल मिला कितना आ गया साहब आपका, ये ये आपका आ गया थर्टी फोर परसेंट, ये परसेंटेज में आएगा आंसर आएगा ना, कितना आ गया थर्टी फोर परसेंट आएगा। ये था पहला वाला। सेकंड पार्ट देखिए, सेकंड पार्ट बड़ा आसान है, देखिए सेकंड पार्ट आसान पता है क्यों है, लॉजिक देखिए ज़रा आप। ये सेकंड <laughs> पार्ट आसान इसलिए है कि अब आप क्या करोगे, पहले अब ध्यान दीजिएगा फिर वही कहानी। अब मैंने ये बताया कि भैया ये हमारी ओरिजिनल कंपनी है, ये क्या करेगी, एक कंपनी में इन्वेस्ट करेगी। तो हमने इस कंपनी के हिसाब से ये सब निकाल लिया, ये तो हर बार सेम ही रहेगा। जब ये जो कंपनी है ना ओरिजिनल वाली, इसमें कह रहे हैं कि इक्विटी पूरा रहेगा, डेप्थ रहेगा ही नहीं। तो हम क्या कर डी गियर जब री गियर करते हैं तो हम क्या लेते हैं, इस कंपनी का लेते हैं। आइए इस फॉर्मूले को यार देखिए, आपको समझ में खुद ही आ जाएगा क्या सीन चल रहा है। Beta asset is equal to beta equity into value of equity, value of equity plus value of डेप्थ वन माइनस टी। आप जरा देखिए ध्यान से, वैल्यू ऑफ डेप्थ कितना है इसका, इस, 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 इस केस में यहाँ पे बी वाले पेज में जीरो। तो जब ये जीरो हो जाएगा तो ये पूरा क्या हो जाएगा, मल्टीप्लाई करने जीरो हो जाएगा। और वैल्यू ऑफ इक्विटी का प्रोपोर्शन क्या हो जाएगा, ये भी हंड्रेड परसेंट, ये भी हंड्रेड, मतलब वन रेशो वन। तो भैया ये घुमा फिरा के क्या हो गया, वन हो गया। तो अब इंटू वन हो गया, तो beta, beta asset will be equal to what, beta equity. तो इस केस में क्या हो जाएगा साहब, इस बी वाले केस में साहब जो आपका बीटा एसेट निकला वही आपका क्या बन जाएगा, बीटा इक्विटी बन जाएगा, दैट इज वन पॉइंट टू थ्री। तो अब हम इस केस में जब क्वेश्चन सॉल्व करेंगे तो फॉर्मूला क्या बनेगा, K E will be equal to R F कितना, आर एफ वही सेम टेन परसेंट, बीटा एसेट कितना है यहाँ, बीटा इक्विटी कितना बनेगा, यही वाला वन पॉइंट टू थ्री, पच्चीस माइनस दस। तो इसको जब सॉल्व करेंगे साहब आप तो कितना बनेगा ये, ये आपका ten percent plus one point two three into पंद्रह, मैं टाइटल लिख देते हैं एक बार, one point two three, one point two three into पंद्रह कितना मिला, एटीन पॉइंट फोर फाइव। तो ये हो गया साहब आपका एटीन पॉइंट फोर फाइव, परसेंटेज लग जाएगा, हर चीज़ परसेंटेज में है, तो कितना आ जाएगा twenty eight point four five. I hope आपको समझ में आया होगा, ठीक है, सिंपल लगा। आइए अब थर्ड पार्ट भी कर देते हैं जरा। ट्वेंटी एट्टी कह रहा है, अब इस केस में क्या होगा यार देख लेते हैं साहब। इस केस में क्या होगा कि अब हम ओरिजिनल कंपनी का क्या होने वाला है, इस कंपनी का, इस कंपनी का क्या है ट्वेंटी एटी होने वाला है। आइए इसको सॉल्व कर लेते हैं। तो बीटा यहाँ पे कैलकुलेशन होगा, ठीक है, beta asset will be equal to, वही फॉर्मूला सेम लगेगा, तो beta asset will be equal to beta equity into value of equity upon value of equity plus value of डेप्ट वन माइनस टी। बीटा एसेट कितना है वन पॉइंट टू थ्री साहब, तो ये हो जाएगा one point two three equal to beta equity कितना है वो नहीं पता, वही तो निकालना है भाई, इंटू इक्विटी कितना है यहाँ पे एट्टी, तो एट अपॉन वैल्यू ऑफ डेप्थ कितना है साहब, sorry equity eight plus value of डेप्थ two into one minus T, that is one point three seven, है ना, थर्टी परसेंट है तो पॉइंट थ्री सेवन कह सकते हैं इसको, पॉइंट थ्री कह सकते हैं। तो देखिएगा, तो one point two three equal to beta equity into eight है, ऊपर एट रहने दो, two into point seven, seven, seven two क्या fourteen, one point four, one point four into two, one point four into two that is, नहीं टू सेवन या फोर्टीन, sorry, point seven into two that is one point four, one point four plus eight, nine point four, तो एट को डिवाइड कर दीजिए नाइन पॉइंट फोर से, एट को डिवाइड किया नाइन पॉइंट फोर से तो कितना आया पॉइंट एट फाइव, ये आ गया आपका one point two three is equal to beta equity into point eight five. आप इसको डिवाइड कर दीजिए, बीटा को यहीं छोड़ दीजिए, तो कैसे सॉल्व करेंगे मैं दिखा देता हूँ साहब आपको। तो one point two three upon point eight five is equal to beta equity, तो one point two three One point two three divided by point eight five कितना मिला साहब ये? वन पॉइंट फोर फोर मिल गया। तो साहब हम इसको वन पॉइंट फोर फाइव लिख सकते हैं। तो बीटा इक्विटी कितना मिला आपको? बीटा इक्विटी मिल गया वन पॉइंट फोर फाइव। अब इसको सॉल्व करिए आर एफ प्लस बीटा वाले फॉर्मूले से, K E will equal to R F plus beta R M minus R F. R F कितना है साहब यहाँ पे? ट्वेंटी फाइव है। बीटा कितना आया? वन पॉइंट फोर फाइव आया। आर एम कितना, सॉरी आर एफ टेन है यार, ten plus one point four five twenty five minus ten, तो ये साहब कितना आ जाएगा आपका साहब? ये आपका आ जाएगा टेन प्लस वन पच्चीस पंद्रह, पंद्रह into one point four five, पंद्रह into one point four five कितना आएगा? Twenty one point seven five, twenty one point seven five. तो साहब ये कितना आ जाएगा आपका? ये आ जाएगा twenty one plus ten thirty one, तो ये आ जाएगा आपका thirty one point seven five answer साहब। के ई कितना आया आपका? Thirty one point seven five percent साहब। आई होप आपको समझ में आया होगा। बहुत इजी तरीका, मैं कुछ खास नहीं कर रहा हूँ, मैं जो भी सिंपल सिंपल बातें हैं साहब मैं तेज़ी तेज़ी सॉल्व किया, क्योंकि थोड़ा सा चीज़ें सिंपल थी इसलिए मैं तेज़ी तेज़ी सॉल्व किया। आई होप आपको एंजॉय किया होगा। आपने डी पार्ट आप कर लीजिएगा, फोर्टी और सिक्सटी का है, जैसा मैंने किया वैसा कर सकते हैं। Thank you so much for watching my videos. आप लोग खूब मजे करिए, खूब जल्दी से सी सी बने। Thank you so much, thank you so much, take care everyone.